नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत शुहगते दोसों केशे हैं आप शबी उमेद करते हैं कि बगवान बोलिनाद के शिरबाश ये आप शबी बहुत इच्छे होंगी जिया दोसों आप शवी को बता दें कि एक एक्षा धारी नाग आ चुका है आपका घर जिया दोसों शमे रहते हो जाये शावधान और दोसों इन तीन बातों को पिल्कुल ही धिहान में रखें जिए दोसों आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर आप शबी के जुनकाल में यह नाग दिवता जो बड़े चमतकार करने वाले हैं दोसों सुनकर आपके रौम रौम खड़े हो आएंगे जिया दोसों, आप शबी को बता दें कि आने वाले 72 घंटों का शमय, 2-3 दिनों का शमय, जिवनकाल के सबसे बड़ा वर्दान श्राबित होने वाले हैं जिया दोसों, हम आप शबी को बता दें कि शावन का पावन महिना चला है जे दोसों, और एशे में बगवान भुलेनात का शिरबाद श्रवी भक्तों की जुनकाल में प्राप्त होते हैं। भगवान को मानते हैं और दोसों速 बहरा शिप्स श्रधा कु देखते हैं और बनाने वाले हैं दोसों यकीनन आप शबी की जुनकाल में वर्दान शेक कम नहीं है इसलिए दोसों कहते हैं कि तीन दिनों के अंदर आप तीन बातों का विशेश ध्यान रखें और कुछ उपाई को कर दें जै दोसों आपको बता दे कि घर में ही आपका ये उपाई वगवा की गलती ना करें और जियोनकाल के थोड़ा श्रम महत्पुन श्रम में निकाल कर इन्हें अंत तक देखिएगा दोस्तों इस वीडियो में हम श्रभी महत्पुन जानकारी को बारें बात करेंगी कि दोस्तों आने वाले तीन दिनों के अंदर या नाग दिवताप शिभी की उनकाल में कौन-कौन से बड़े बदलाव करेंगे जो गरों की स्तिती बनाएंगे उनमें आपका लबलाइब स्वास्त केरियर और पड़ते एक चत्र में कौन-कौन से शुदार करने वाले हैं साथी कौन से उपाय को आपको एश्मे करने चाहिए ताकि दोस्तों आपको ल प्रदेभावशे हर हर महादेव जरू लिखेगा भूलेनात भंडारी की किरपा वर्षे की उनकाल में खुशियां प्रारम हो जाएगा ज्यादोसों बात करते हैं शुरुवात करते हैं भूलेनात के एक बहुत अच्छे महिमाशी दोस्तों एक बार भगवान भूलेनात के एक छोटे श्यभक्त बोल वंचा रहे थे दोस्तों उनके पेरों में छाली पड़ गए थे दोस्तों उनके शाथ चल रही माथा पिता उन्हें कह रही थे कि चलो में तुम्हें अपने गोद मे लेकर जाता हूं पर दोस्तों वहाँ बच्चा उस जाले के शाथ हस कर उनके शाथ कदम पर कदम मिला कर चल रहा था लेकिन दोस्तों वहाँ पर चलने वाले शबी यात्रियों के होस उड़ो गई कि केज़ों या बच्चा प्याओं में छाले होकर भी हस्ते हैस्ते चल रहा है लेकिन दोस्वों इनी के बीच बगवान भोलीनात का उतार बोलबं के ही यात्री की रूप में भोलीनात वहां पर आते हैं और उन्हें बताते हैं कि इस बच्चे को कुछ नहीं होगा, इनके उपर महाकाल का शाय चल रहा है तो दोसों वहां पर जितने भी व्यक्ति-यात्री थे शभी के होश उड़ गए और कहने लगे बोल बम बोल बम जीया दोसों और शभी के मन में इश्वर के प्रतीज जो भी आस्ताति और बढ़ गई और शभी चलने लगी जीया दोसों तो दोस्तों बोलेणात का यह महिमा अगर आपको असा लगा हो पशन आए हो तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करें और इनके लिए कमेंट वोक्स मिल्क दें जय बोलेणात हर हर महादेब तो यह दोस्तों से के शाद बात करते हैं कि यहां नाग देवता जो आपके घर आचुके हैं आने वाले तीन दिरों के अंदर आप शिबी के जुनकाल में कौन-कौन शे परिणाम दिनने वाले हैं कौन-कौन शे विशे शादनी आपको रखने होंगी और शादी कौन शे और शे बड़ी बदला होंगे तो दोस्तों सभी बातें बहुत इदा महत्पन होंगी आप इन्हें अंत तक देखिएगा मिश करने की भूल बिल्कुल ना करें तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोस्तों यश्मे नई उजनाय बनाने तदा नए उपकर करने के लिए जो समय होंगे अन्यकुल समय होगा इसके साथी दोस्तों यश्मी आपको अपने मेहनत के वापिर पर्याश के शार्टक परिणाम भी हाजिर होने वाले हैं राजनीतिक और समाधी गतितियों में भी यश्मी आपकी विसेस पाचान बनेगी किसी मुल्यवान उ दोस्तों आपका कोई नेदी की मित्र ही आपके परिशानी का कारण बचिकता है तो इस मित्रों का आपको यश्मी शान मिन करना चाहिए बायों के साथ य शमंद मधूर बना कर रखें धर्म के नम पर आपके पेशा भी तडब सकता है और इसके प्राहत इसमी आपके लिए शमिए आपको बता दें, अभी तक की हुई मेहनत का अफ़ल आपको प्राप्त होगा, जो बातें आपके लिए शही है, उन्ही बातों पर टिके रहना आपके लिए शमेश चंबव होगा, दोस्तों आपको बता दें कि यह अपने लक्षियों को प्राप्त करने का जो आपका परितने हैं आपके दुवारा जारी रहेंगे फिर भी दूसरों दुवारा शयोग प्राप्तनों होने की विजशे आपको थोड़ा साथ दुख हो शकता है लेकिन दूसरों यह में आपको दुख होने की आवशकता नहीं है खुद पर शयम होकर आपको आगे बढ़ना इसको प्राण दूसरी यह में चल रही किसी पारिविक जिंता का शमाधान भी यह में मिलेगा तथा आप तनाव मुक्त होकर अपने आन्यकारियों के प्रती भी ध्यान लगा पाएंगी दोस्तों घर में महमानों की आवाज आहिरेगी युवावर्गों को विभागी आपी मन शमान में कमी आद ला सकती है तो इन पर ध्यान दे शमान विचा ज़हादा तथा शकार्त्मक्वन के शंपर्क में रहे इससे आपकी मन इस्तिति में शकार्तमक्व परिवर्थन आती रहेंगे और उसका प्राहता सरे यह में आपके लिए समयों के दोस्तों भले ही अभी परिवार्ष य नराजगी बन रही हो लेकिन दोस्तों मित्र परिवार्ब दोड़ा आपको पूरा शेयोग भी यस्य में प्राप्त होगा। दिने वाली है आपको बता दें कि विद्यार्थी का भी अफ़ने अध्यान के परती अगर्चित होना उन्हें शबल करेगा इसके साथ तोस्तों यह अगर प्रोप्ति शमद्री कोई प्लान कर रहे हैं तो दोस्तों यह उस पर कारवाई ना करें क्योंकि दोस्तों यह अपके उतना नुकुल नहीं होगा, किसी भी कारी को करने से पहले यश में पूरी तरह योजना का यूप रूप रेखा बना लें, यह आपके लिए जरुरी होगा, गरके बजरुगों के स्वास्त का विश्य ध्यान रखें, यह आपके लिए आवश्व होगी, आपके शिवा का अविश्व करत्यां भी आपके दोबारा हो शकती है, इसलिए और नेरली लेतेश में हर नेरले को दोबारा प्रक कर आगे बढ़ें, यह आपके लिए बैतर होगे, आपके लिए को पराम दोस्तरे ओश्य प्रॉप्षु तरेव जो दिनों के अतम दीन भी को घर दैसा में स आपको पता दें कि बच्चे की किसी नकात्मग गतिविदी का पता चल सकता है जिसकी वज़शी कुछ चिंता भी होना शुभाविक है परन्तु प्रस्तितियों को शांती पुन तरीके सुचुल जाने का प्रयाश करें यश्व में मित्रों के साथ मेल जोल में आपका शमय भी काम आपके वक्त पर वक्त से पहले पूरे भी होंगी निरले लेते समय सतरकता बरतने की आपको यश्मी आवसरता होगी चैसराद करतें कि यश्मी आपको कौन शीवपायों को करना चाहिए दोस्वों अगले दोशे तीन दिनों के अंदर आपने घर में दूद और बेल प इतना शर्व भूस्त में आते हैं जो दोस्तों इससे जगह पर रख देंज जब वह गरहन कर लेंगे तो दोस्तों यकिन के जिए यह आपके जोनके शबसी बड़ी वर्दान आपका शफल हो जाएगा जोनकाल में कल्यान का रिष्टतियां आपको मिलती रहेंगी तो दोस्तो वीडियो को लाइक करें और इसे देख जान करें के लिए चैनल को सुब्सक्राइब कर लें धन्यवाद